अभी ये वो राहुल बाबा भारत जोड़ो यात्रा लेकर निकले हैं, विदेशी जर्सी पहनकर, विदेशी टी शर्ट पहनकर भारत जोड़ने निकले हैं। मित्रों, मैं उनको और कांग्रेसियों को उनका संसद का भारत भाषण का एक वाक्य याद कराता हूं, भारत राष्ट्र है ही नहीं।
So I would like to remind the Prime Minister and his party, world's India's oldest political party is on a world's longest padyatra with 30% women and with people who are average age is 38 years old. This is a new Congress, aggressive Congress.
Real GDP बढ़ नहीं रही और दूसरी जीडीपी गैस डीजल पेट्रोल कम नहीं हो रही। Petrol diesel prices are regulated by election dates, not on global rates.
उम्र गुजरेगी इम्तिहान में क्या, उम्र गुजरेगी इम्तिहान में क्या, दाग ही देंगे मुझको दान में क्या। मेरी हर बात बेअसर हो रही, मेरी हर बात बेअसर हो रही, नुक्स है कुछ मेरे बयां में क्या। मुझको तो कोई टोकता भी नहीं, मुझको तो कोई टोकता भी नहीं, यही होता है खानदान में क्या। नमस्कार, मेरा नाम है प्रदीप चौहान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल KhabarHaat। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी और उसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना होगा। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा तमिलनाडु को पूरा करके अब केरल पहुंच चुकी है। अभी तक तो राहुल गांधी की इस यात्रा को जो जन समर्थन मिला है उसको लेकर कांग्रेस और कांग्रेसी दोनों ही काफ़ी उत्साहित हैं। राहुल गांधी खुद भी हर तबके से मिल रहा है। साथ ही इधर बीजेपी भी राहुल गांधी की इस यात्रा पर हमला करने का कोई मौका नहीं छोड़ रही, चाहे वो फिर टी शर्ट की बात हो या फिर एक पादरी से मिलना हो। जहां बीजेपी को मौका मिलता है वो राहुल गांधी पर हमला कर रही है। यहां तक कि गृह मंत्री अमित शाह भी अब इस मैदान में कूद पड़े हैं। बस एक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बचे हैं जिन्होंने अभी तक सीधे तौर पर इस भारत यात्रा पर कोई कमेंट नहीं किया है, वरना बीजेपी के ज़्यादातर नेता अब इस पर बयानबाजी या फिर अपनी राय दे चुके हैं।
लेकिन क्या ये राहुल गांधी की यात्रा कामयाब समझी जा रही है? अभी कहना बहुत मुश्किल है, क्योंकि अभी ये कहा जा रहा है कि राहुल गांधी उन राज्यों से होकर गुजर रहे हैं जहां कांग्रेस का बेस है। असल में राहुल गांधी को कितना समर्थन मिलता है ये तब पता चलेगा जब राहुल गांधी उन राज्यों से गुजरों, गुजरेंगे जहां पर बीजेपी की सरकार है या बीजेपी का जनाधार है, या फिर उन राज्यों से गुजरेंगे जहां पर कांग्रेस तीसरे या चौथे नंबर की पार्टी है। तब असल पता लगेगा कि राहुल गांधी की इस यात्रा को कितना जन समर्थन मिल रहा है। ये बात सही है कि राहुल गांधी की इस यात्रा को कामयाब कहना या नाकामयाब कहना अभी बहुत जल्दी है, क्योंकि अभी तो इसका पहला चरण भी ढंग से पूरा नहीं हुआ है। लेकिन इस सब के बीच एक सवाल ये तो ज़रूर उठता है कि क्या हम, आप या फिर भारतीय जनता पार्टी या फिर केंद्र की मोदी सरकार राहुल गांधी को कम आंक रही है? क्या राहुल गांधी को लेकर एक कैलकुलेशन में गड़बड़ की जा रही है? क्या माना जा रहा है कि राहुल गांधी अब भी वही है जो 2019 से पहले के राहुल गांधी थे? आज बात इसी मुद्दे पर होगी कि क्या राहुल गांधी में कोई बदलाव आया है या फिर जो अब तक जिस राहुल गांधी के बारे में कहा जाता था कि वो पप्पू है, बीजेपी ने उनको पप्पू बनाने में कोई कमी नहीं छोड़ी, क्या असल में वो पप्पू हैं या अब औरों को पप्पू बनाने लगे हैं? मुझे लगता है कि 2019 से पहले के राहुल गांधी में और आज के राहुल गांधी में दिन रात का फर्क है। वो राहुल गांधी जो अध्यक्ष पद पे थे, उन्हें लगता था कि वो अकेले अपने दम पे या अपने खानदान की विरासत के दम पे पार्टी को सत्ता तक पहुंचा पाएंगे, लेकिन 2019 में जनता ने उन्हें उसका आईना दिखा दिया। राहुल गांधी ने अध्यक्ष पद छोड़ा, लेकिन उसके बाद लगता है ऐसा है कि राहुल गांधी ने खुद को भी समझने की कोशिश की है और पार्टी को समझने की भी कोशिश की है। साथ ही अब वो ये भी भांपने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिरकार जनता का मूड क्या है। जैसा पहले भी मैंने कहा और बहुत सारे लोगों का कहना है कि भारत यात्रा के दौरान, इस भारत यात्रा के जरिए राहुल गांधी दरअसल लोगों का मूड भांपने की कोशिश कर रहे हैं। साथ ही राहुल गांधी ये भी संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं कि कांग्रेस अब वो कांग्रेस नहीं रही जो शिथिल पड़ी थी, कांग्रेस अब सड़कों पर उतर आई है और जब कांग्रेस सड़क पर उतर आई है तो सरकार को जवाब देना पड़ेगा। साथ ही इस यात्रा का एक और महत्व है और एक साफ संकेत है कि राहुल गांधी जिन जिन जगहों से होकर गुजरो, गुजरेंगे, अब मान के चलिए कि अब क्षेत्रीय दलों से वहां पर कांग्रेस अपनी शर्तों पर गठबंधन करेगी। 2024 को लेकर कांग्रेस अब साफ संकेत दे रही है कि जिसको आना है उसको कांग्रेस के साथ आना पड़ेगा, कांग्रेस उनके साथ नहीं जाएगी। क्योंकि कांग्रेस का सीधा सीधा कहना यह होगा कि जनाधार राहुल गांधी इस यात्रा के दौरान बनाएंगे, जनाधार कांग्रेस बनाएगी, तो वो जनाधार हम किसी और पार्टी को कैसे दे सकते हैं, क्योंकि पार्टी फिर वहीं जीरो पर आ जाएगी अगर पार्टी ने ऐसा किया कि, कि किसी क्षेत्रीय दल को बड़ी पार्टी के रूप में शामिल किया और खुद छोटे छोटे भाई की भूमिका में आ गए।
क्योंकि फिर ये पदयात्रा का कोई महत्व नहीं रह जाएगा। ऐसे में कांग्रेस का संकेत साफ है कि इन राज्यों से होकर जिस दल को, जिस क्षेत्रीय दल को आना है वो कांग्रेस के साथ कांग्रेस की शर्तों पे आएगा। साथ ही अब ये भी कहा जा रहा है कि इस यात्रा की कामयाबी को देखते हुए अगर ये कामयाब होती है तो एक यात्रा नॉर्थ ईस्ट यानी असम, मेघालय, उधर से मेघालय या मणिपुर से शुरू होकर एक यात्रा गुजरात की तरफ भी जाएगी। ये यात्रा सेंट्रल लाइन से होके जाएगी, यानी आज जो यात्रा है अभी वो ऊपर से नीच, नीचे से ऊपर की तरफ जा रही है और एक दाएं से बाएं की तरफ चलेगी या बाएं से दाएं की तरफ चलेगी। तो क्या ये कांग्रेस ये अब मान के चली है कि एकला चलो ही कांग्रेस के लिए सही राजनीति है या सही रणनीति है, या उसे लगता है कि अभी भी दरअसल ये सारी चीज़ें मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आप ये देखिए कि इस यात्रा के दौरान दैनिक भास्कर ने ये बहुत अच्छा एक ग्राफिक दिखाया कि कांग्रेस की नज़र कितनी सीटों पर और कहाँ-कहाँ पर है। इन सीटों पर अगर कांग्रेस की नज़र है और इन सीटों में अगर कांग्रेस अच्छा परफॉर्म करती है 2024 में, कुछ फ़ायदा मिलता है इस यात्रा का, तो जाहिर सी बात है कि संकट बीजेपी के लिए होगा। क्योंकि जैसा हम सब जानते हैं कि बीजेपी इस वक्त एनडीए के नाम पे सबसे बड़ी पार्टी है, बाकी छोटे-छोटे ऐसे दल हैं जो शायद बिना मोदी के नाम पे जीतना जिनके लिए मुश्किल होगा। यहाँ तक कि महाराष्ट्र के एकनाथ शिंदे गुट भी या तो बाला साहब ठाकरे के नाम पे जीत सकते हैं या मोदी के नाम पे जीत सकते हैं अपने दम पे, उनके पास भी एक भी सीट जीतने की कुव्वत नहीं है। अब ऐसे में अगर बीजेपी की सीटें 200 के आसपास रह जाती हैं तो बीजेपी के लिए मुश्किल हो जाएगी सरकार बनाना दोबारा, क्योंकि गठबंधन के लिए सरकार बनाने के लिए उनके पास उतने सहयोगी अब बचे नहीं हैं। कि दूसरी तरफ बीजेपी ने कांग्रेस के लिए भी रास्ता इसलिए खोल दिया कि बीजेपी ने खुद चारों तरफ मोर्चा खोल दिया है। इधर एक गुट बीजेपी का एक ग्रुप जो है वो केजरीवाल धड़े पे, केजरीवाल मनीष सिसोदिया पे अटैक कर रहा है, उन पे प्रहार कर रहा है। एक गुट राहुल गांधी कांग्रेस की यात्रा पे काम कर रहा है, उस पे अटैक कर रहा है। एक गुट ममता बनर्जी पे काम कर रहा है, एक गुट उद्धव ठाकरे पे काम कर रहा है, एक गुट केसीआर पे काम कर रहा है, एक गुट जो विद इन पार्टी नितिन गडकरी टाइप के जो नेता हैं जो फिलहाल मोदी से नाराज चल रहे हैं, एक उन पे काम कर रहा है। दरअसल बीजेपी ने अपने हाथ इतने फैला दिए हैं इस वक्त कि एक टाइम पे आके वो जी का जंजाल कहीं बीजेपी के लिए ना बन जाए, ये एक बहुत बड़ी इसमें शंका है। अब ऐसे में अगर वो जी का जंजाल बन जाता है तो फ़ायदा सीधे तौर पे कांग्रेस को हो गया, क्योंकि राष्ट्रीय स्तर पर आज भी अगर बीजेपी को कोई सीधी टक्कर देती है तो वो है अकेली कांग्रेस, क्योंकि तकरीबन 120 सीटों पर अभी भी बीजेपी और कांग्रेस के बीच सीधा मुकाबला होता है। और ऐसे में अगर कांग्रेस इन तीन मुद्दों को लेकर उतरी है और ये तीन मुद्दे जो पहले मैंने बताया कि उन सीटों पर असर करते हैं, तो जाहिर सी बात है कि कांग्रेस की टैली तो ऊपर जाएगी, बीजेपी की टैली नीचे आएगी, क्योंकि नुकसान कांग्रेस का फ़ायदा, नुकसान बीजेपी का होगा।
दूसरी तरफ अब बात राहुल गांधी की जो हम कर रहे थे, राहुल गांधी जानते हैं अध्यक्ष पद के लिए वो इसलिए आगे नहीं जा रहे। मुझे ये लगता है कि राहुल गांधी शायद कहीं ना कहीं बीजेपी के फॉर्मूले पर ही चलना चाहते हैं। जिस तरह से राजनाथ सिंह बीजेपी अध्यक्ष थे और लेकिन प्रधानमंत्री पद पे नरेंद्र मोदी को, नरेंद्र मोदी का चेहरा आगे रखा गया, तो वही फॉर्मूला फिलहाल राहुल गांधी अपनाना चाहते हैं, क्योंकि राहुल गांधी चाहते हैं कि वो बीजेपी वो अध्यक्ष ना रहकर सिर्फ पीएम पद के उम्मीदवार हैं, क्योंकि ऐसे में अगर खुदा ना खास्ता 2024 में भी कांग्रेस हारती है तो इसका सारा इल्ज़ाम राहुल गांधी के सिर नहीं फूटेगा, कुछ अध्यक्ष के सिर भी फूटेगा। ऐसे में इसीलिए शायद वो अध्यक्ष पद पर भी अपना ही एक आदमी चाहते हैं, खासम खास आदमी। दूसरी बात, ये कहा जा रहा है कि कांग्रेस में लोग छोड़ते जा रहे हैं, कांग्रेस टूटती जा रही है, कांग्रेस खत्म होती जा रही है, लेकिन मेरा ये मानना नहीं है। मेरा ये मानना है कि कांग्रेस इस वक्त अपने सबसे लोएस्ट स्तर पर है, सबसे निचले स्तर पर है। इससे बुरा आप कांग्रेस के साथ हो नहीं सकता। कांग्रेस में अभी जितने भी जी ट्वेंटी थ्री के नेता हैं या जो छोड़ चुके हैं, गुलाम नबी आज़ाद, ज्योतिरादित्य सिंधिया, जितिन प्रसाद, ये सब नेता, ये सब नेता राहुल गांधी मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये जानते हैं कि जिस दिन कांग्रेस ऊपर आने लगेगी ये नेता खुद ब खुद वापस लौट आएंगे, क्योंकि इन नेताओं को जो बुक्कत इन नेताओं की कांग्रेस में थी वो बुक्कत वहाँ बीजेपी में नहीं होगी। बीजेपी में अभी इन्हें सम्मान मिल रहा है, लेकिन जिस दिन बीजेपी नीचे जाने लगेगी, कांग्रेस ऊपर आने लगेगी, उस दिन इनकी वो हैसियत बीजेपी में नहीं रहेगी, खास करके ज्योतिरादित्य सिंधिया की। ज्योतिरादित्य सिंधिया मुझे लगता है कि सबसे पहले नेता जाने वालों में थे और सबसे पहले वापस आने वालों में भी होंगे जिस दिन कांग्रेस ऊपर का रास्ता अपना लेगी। ये राहुल गांधी की सोच मुझे इस वक्त लग रही है। दूसरी बात, राहुल गांधी की एक सोच ये भी है कि अगर पार्टी एकला चलो की नीति पे चलती है और अभी जो भी अपनी शर्तों, कांग्रेस की शर्तों पर क्षेत्रीय दल उनसे जुड़ेंगे, उनसे ये साफ कह दिया जाएगा कि प्रधानमंत्री का चेहरा तो राहुल गांधी ही होंगे। अगर आपको ये मंजूर है तो हम आपके साथ हैं, अगर आपको ये मंजूर नहीं है तो हम आपके साथ नहीं हैं। नीतीश कुमार जिस तरह से दिल्ली में आकर राहुल गांधी से मिले, उन्होंने संकेत दे दिया। अब सवाल ये उठता है कि क्या राहुल गांधी को केसीआर समर्थन दे, देंगे, क्या राहुल गांधी को ममता बनर्जी समर्थन देगी? अभी तक शरद पवार ने भी इस भारत जोड़ो यात्रा पे खुल के कुछ नहीं कहा है। उनका बयान आना भी बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत अहम होगा कि वो क्या कहते हैं। उसके अलावा कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस तो जाहिर सी बात है वो राहुल गांधी को समर्थन दे ही देगी।
मेरे हिसाब से एक आखिरी पॉइंट जो राहुल गांधी की फ़िलहाल की पोस्चर्स को देख के, फ़िलहाल के उनके जो जेस्चर्स हैं उनको देखकर लगता है कि राहुल गांधी पार्टी को रिवैम्प करने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे लग रहा है वो पार्टी में युवा चेहरों को तरजीह देने की कोशिश कर रहे हैं, जो उदयपुर शिविर में भी एक तरह से कहा गया था कि 50% युवाओं को पार्टी आगे लाएगी, टिकट देगी और महत्वपूर्ण पदों पर देगी। क्योंकि आप इस वक्त देखिए, इस वक्त पार्टी में अगर सीनियर चेहरों की बात करें, बड़े नेताओं की बात करें, जो वरिष्ठ नेता है, वो नेता जिन्होंने ग्राउंड में इलेक्शन लड़े हैं, खुद इलेक्शन लड़े हैं, तो दो तीन चेहरे ही सामने आते हैं, वो है दिग्विजय सिंह, कमलनाथ और हरीश रावत। इसके अलावा कोई चौथा चेहरा आपको ऐसा नहीं मिलता जो वरिष्ठ नेता, ऐसा वरिष्ठ नेता हो जो असल में ग्राउंड में राजनीति करता हो, जो चुनाव जीत कर यहाँ तक पहुँचा हो। एसी रूम के वरिष्ठ नेता तो बहुत सारे हैं, लेकिन मैदान में, चुनावी मैदान में उतरकर ऊपर पहुँचने वाले इन तीन नेताओं के अलावा और कोई नहीं दिखता। वैसे में राहुल गांधी नए युवाओं को, नए लोगों को पार्टी में महत्वपूर्ण पदों पर देखना चाहते हैं और मुझे लगता है ये भी एक सोच है राहुल गांधी की 2024 से पहले पार्टी का चेहरा मोहरा युवाओं के हाथ में दिया जाए, चेहरा मोहरा बदला जाए और एक संदेश देने की कोशिश की जाए कि हम युवाओं के मुद्दे तो उठाते ही उठाते हैं, साथ में युवाओं को ही पार्टी में तरजीह भी देते हैं। ये कुछ मुद्दे थे, मुझे लगता है कि इन मुद्दों को लेकर राहुल गांधी को समझना चाहिए। अभी बीजेपी राहुल गांधी के साथ कहीं ना कहीं वही चीज़ कर रही है जो कभी कांग्रेस ने केजरीवाल या अन्ना हजारे को लेकर किया था। कांग्रेस ने भी अंडर एस्टिमेट किया था केजरीवाल को और उसका नुकसान आज पार्टी को भुगतना पड़ रहा है। कहीं यही गलती आज के समय में बीजेपी तो राहुल गांधी के साथ नहीं कर रही, यही गलती मीडिया भी राहुल गांधी के साथ कर रही है। वो भी बीजेपी के जितने मीम्स या जितनी ट्रोल्स हैं उनके बहकावे में बीजेपी मीडिया आ जाती है, मीडिया उन्हीं के रास्ते पर चलती है और राहुल गांधी को अंडर अंडर एस्टिमेट करती है। लेकिन मीडिया ये भूल जाती है कि पिछले दो तीन सालों से अगर आप राहुल गांधी के ट्वीट्स उठा के देखें, जिन ट्वीट्स का मजाक उड़ाया गया था राहुल गांधी का, ज़्यादातर ट्वीट्स बाद में सच निकले थे। राहुल गांधी ने रैलियों में जिन जिन बातों का जिक्र किया था, ज़्यादातर बातें बाद में सच निकली थी। इसीलिए मुझे लगता है कि राहुल गांधी को अंडर एस्टिमेट करना या कम आंकना न सिर्फ मीडिया के लिए गलती हो सकता है, बल्कि बीजेपी भी इसका खामियाजा भुगत सकती है। साथ ही मुझे लगता है कि क्षेत्रीय दलों को भी अब समझना होगा कि अगर 2024 में मोदी को टक्कर देनी है तो कांग्रेस को मुख्य पार्टी बनाना ही पड़ेगा, वरना इसके अलावा कोई और पार्टी में दम नहीं है कि विपक्ष को इकट्ठा करके मोदी को टक्कर दे सके। उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरा छोटा सा विश्लेषण पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ ही लाइक और शेयर भी कीजिएगा। और हाँ, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा ताकि आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अगर हो सके तो कमेंट बॉक्स में जाकर राय और सुझाव ज़रूर दिया कीजिए। नमस्कार।